फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम भारत की प्रमुख दर्रे माउंटेन पास को याद करने की Trick देखेंगे। दोस्तों, Trick के साथ साथ हम जब उसको अच्छे समझ लेंगे उसके बाद हम कुछ क्वेश्चंस को भी सॉल्व करेंगे जो आने वाले एग्जाम में पूछे जा रहे हैं बार बार, तो हमें ये Trick का रिवीजन भी हो जाएगा साथ साथ ही पैरेलली और हमारा टेस्ट भी लग जाएगा। तो दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा आराम से। अगर दर्रों से अगर क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में तो आप वो हंड्रेड परसेंट बना पाएंगे। आपको इस वीडियो को देखने के बाद कभी भी आपको ऐसा लगेगा नहीं कि मुझे दर्रे को एक बार याद करने की या रिवाइज करने की जरूरत लगेगी, क्योंकि Trick ही बड़ी इंटरेस्टिंग बनाई गई है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को और देखते हैं कि क्या Trick है। तो फ्रेंड्स, पहले हम समझते हैं कि माउंटेन पास दर्रा क्या होता है। दो पहाड़ के बीच का जो मार्ग होता है, जब वो किसी दो भागों को या दो देशों को जोड़ता है, उसे हम क्या बोलते हैं, दर्रा कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो सबसे पहले हम बात करते हैं सिक्किम की दर्रों की। ठीक है, दो दर्रे हैं सिक्किम में, एक नाथुला दर्रा है और एक है जेलेपला दर्रा। ठीक है, नाथुला माउंटेन पास और जेलेपला माउंटेन पास, ये दो हैं, जिसमें से जेलेपला दर्रा जो है वो तीस्ता नदी से इसका निर्माण हुआ है। जेलेपला दर्रा का ध्यान रखिएगा दोस्तों, तीस्ता नदी से इसका निर्माण हुआ है। ठीक है, अब आप जैसे कि देख रहे हैं नाथुला दर्रा जो है ना, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। इन दोनों दर्रा में से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नाथुला दर्रा है। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि Trick क्या है, हम इसको कैसे याद रख सकते हैं। तो देखिए Trick बनी है, हम सबसे पहले देखेंगे कि एग्जाम में जैसे हम सिक्किम देखते हैं तो सिक्किम से हमें क्या याद आएगा दोस्तों, सिक्किम से हमें याद आ रहा है सिक्किम सिक्का, सिक्का याद आ रहा कुछ, ठीक है ना। तो सिक्के से ही मैंने उसको रिलेटेड करके Trick बनाई है कि हम सिक्किम जब भी देखेंगे तो हमारे दिमाग में सिक्का क्लिक होना चाहिए। ठीक है, अब Trick ये है कि नाथू का सिक्का जल गया, सिंपल सी Trick है, नाथू का सिक्का जल गया। तो नाथू का सिक्का जल गया से हमारा बना है, नाथू से हमारा बन गया नाथुला दर्रा, और जल गया से हमारा बन गया जेलेपला दर्रा। ठीक है, इन दोनों को हम आसानी से याद रख सकते हैं। अगर एग्जाम में जैसे नाथू भी आ गया कहीं पर ऑप्शन में, तो हमारे दिमाग में तुरंत क्लिक होना चाहिए कि नाथू का सिक्का जल गया, नाथू का सिक्का जल गया, बस। ठीक है, तो इस तरीके से हम दोनों दर्रों को याद रख सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अगले हम स्टेट देखते हैं कि कौन सी दर्रा और कहां पर है और उनकी Trick को समझते हैं। फ्रेंड्स, अगला हमारा है उत्तराखंड की दर्रे। उत्तराखंड की प्रमुख दर्रे कौन कौन सी है? एक तो है माना दर्रा, लिपुलेख दर्रा और नीति दर्रा, ये तीन दर्रे हैं। इसमें से लिपुलेख दर्रा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कितनी बार एग्जाम में पूछा गया है, आप इसको ध्यान रखिएगा। ठीक है, देखिए दोस्तों, अभी मैं आपको पूरा दर्रों की सारी Trick याद करवा रहा हूँ, हैंड टू हैंड सारी Trick आपको याद हो जाएगी। हम उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे जिससे हमें सारी जितनी Trick है सारी रिकॉल हो जाएगी, अच्छे से समझ में आ जाएगी, और किस तरीके से एग्जाम में हमको इस Trick की हेल्प से क्वेश्चन सॉल्व करना है मैं आपको ये भी बता दूंगा अभी। तो Trick देखिए दोस्तों, इसकी Trick है कि हेमा मालिनी उतरी दर्रे में। जब भी आप उत्तराखंड देखेंगे, ठीक है फ्रेंड्स, जब भी आप एग्जाम में उत्तराखंड देखेंगे तो आपको उतरा, उतरा से याद आना चाहिए उतरना। तो कौन उतरी थी दोस्तों दर्रे में? हेमा मालिनी उतरी थी। तो हेमा मालिनी उतरी दर्रे में। तो दोस्तों हमारी जो Trick दिख रही है आपको हेमा मालिनी दिख रहा है, तो ये मालिनी जो है ये हमें बताएगा कि उत्तराखंड में कौन कौन सी दर्रे आती हैं। तो माँ से दोस्तों हमारा बना माना दर्रा, ली से हमारा बना लिपुलेख दर्रा और नी से हमारा बना नीति दर्रा। दूसरे इससे रिलेटेड वर्ड नहीं है दर्रों में, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, टेंशन मत लीजिए। मालिनी से हम आराम से याद रख सकते हैं कि उत्तराखंड में कौन कौन से दर्रे हैं। तो हेमा मालिनी उतरी दर्रे में, ये हमारी Trick थी। चलिए आगे दूसरे स्टेट की बात करते हैं अब। फ्रेंड्स, अगली हमारी जो है वो है हिमाचल Pradesh की दर्रा। तो हिमाचल Pradesh की दर्रे कौन कौन सी है? एक तो है रोहतांग दर्रा, एक है शिपकिला दर्रा और एक है बड़ा लाचा दर्रा।
तो ध्यान रखिएगा दोस्तों कितने हैं ये तीन दर्रे हैं, इसमें से शिपकिला दर्रा जो है दोस्तों उसका निर्माण सतलज नदी से हुआ है। तो आप ध्यान रखिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सतलज नदी से इसका निर्माण हुआ है शिपकिला दर्रा का। अब हम कैसे याद रखें तो उसकी Trick मैं आपको बताता हूँ। देखिए दोस्तों हिमाचल Pradesh है, हिमाचल Pradesh से हमने वर्ड लिया हिम, ठीक है। आप यहाँ से Trick को पकड़ेंगे हिम से, तो हिम, हिम बर्फ होता है। तो Trick यह है कि रोहित के बड़े किले पर हिम गिरा। रोहित के पास ऐसा समझिए कि एक बड़ा किला था, उसके ऊपर बर्फ गिर गया, बड़ा सा एक हिम गिर गया। तो ऐसा समझिए कि रोहित के बड़े किले पर हिम गिरा। जब भी आप हिमाचल Pradesh देखेंगे तो आपके दिमाग में ये चीजें क्लिक होना चाहिए कि रोहित के बड़े किले पर हिम गिरा। अगर आप जैसे कि उत्तराखंड देखेंगे तो हेमा मालिनी उत्तरी दर्रे में, तो आपको वो चीजें याद होना चाहिए। तो उस तरीके से आप इसको सोचिए। तो Trick है रोहित के बड़े किले पर हिम गिरा। तो रोहित से हमारा बना रोहतांग दर्रा, बड़े से हमारा बना बड़ा लाचा दर्रा, और किले से दोस्तों हमारा बना शिप किला, शिप किला दर्रा, ठीक है। तो इसमें शिप किला दर्रा बहुत इंपॉर्टेंट है, सतलज नदी से इसका निर्माण हुआ है, ध्यान रखिए। चलिए अगले अब हम स्टेट की बात करते हैं फ्रेंड्स। अगला हमारे पास जो Pradesh है वो है Arunachal Pradesh की दर्रे। तो Arunachal Pradesh की जो इंपॉर्टेंट दर्रे हैं वो है बोमडिला दर्रा, दीफू दर्रा और यांगयाप दर्रा। दोस्तों यांगयाप दर्रा जो है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, 2014 में भी एग्जाम में पूछा गया था ये वाला, तो आप ध्यान रखिए। इसकी जो Trick बनाई है दोस्तों ऐसे बनाई है कि Arunachal Pradesh के आपको याद रखना है अरुण को। अरुण जो था बहुत एक अच्छा इंसान था, जब भी उसको कोई बीज मिलता था तो वो उसको बो दिया करता था। तो Trick दोस्तों क्या है हमारी, अरुण ने बीज बो दिया दर्रे में। तो अरुण ने क्या किया दोस्तों, बीज को बो दिया दर्रे में, दर्रे में जाके इसने बीज को बो दिया, अरुण ने बीज बोया दर्रे में, तो बो दिया दर्रे में, आप ठीक है। तो दोस्तों बो दिया, यही हमारी Trick है, बो दिया। अब बो से हमारा बना बोमडिला, ठीक है, दी से बना हमारा दीफू दर्रा और या से हमारा बना यांगयाप दर्रा। दोस्तों इससे रिलेटेड वर्ड आपको नहीं मिलेंगे, कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा। अगर आप सोचेंगे कि इससे रिलेटेड कोई दूसरा आ गया तो बिल्कुल भी नहीं आएगा, टेंशन फ्री रहिए। तो अरुण ने बीज बो दिया दर्रे में, ये हमारी Trick थी जिससे Arunachal Pradesh की दर्रे सारी हमें याद हो गई है। चलिए हम आगे अदर स्टेट की बात करते हैं। और फ्रेंड्स अब हम बात करते हैं जम्मू कश्मीर की दर्रे की। तो जम्मू कश्मीर की जो इंपॉर्टेंट दर्रे हैं वो है कारकोरम दर्रा, जोजिला दर्रा, पीर पंजाल दर्रा, बुर्जिल दर्रा और बनिहाल दर्रा। तो आप बस ये ध्यान रखिएगा, कारकोरम जो दर्रा है, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने जा रहा हूँ कारकोरम दर्रा के बारे में। ये भारत की सबसे ऊंची दर्रा है। कारकोरम दर्रा जो है भारत की सबसे ऊंची दर्रा है, ध्यान रखिएगा दोस्तों, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जो और बनिहाल दर्रा जो है, इस बनिहाल दर्रा में जवाहर सुरंग उपस्थित है, जिस वजह से इसका नाम भी है जवाहर सुरंग के नाम से भी इसे जाना जाता है बनिहाल दर्रे को, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए अब जम्मू कश्मीर की दर्रे को याद करने की मैं आपको Trick बताता हूँ। तो Trick दोस्तों ये है हमारी, आप ऐसा सोचिए कि जम्मू कश्मीर घूमने एक आदमी गया कार लेके, तो कार से वो जाने लगा, तो जम्मू कश्मीर में इंटर कर आप कहाँ जाऊँ, तो जो भी जिला मिला उसको उसमें वो घुस गया। तो जो जिला मिला वो जम्मू कश्मीर में उसमें घुस गया, ठीक है। अब इतनी भयंकर ठंड थी कि उसके हाथ के जो पंजा था वो पूरा का पूरा जम गया, और जम के उसकी क्या भुर्जी बन गई पूरे हाथ की। तो क्या हुआ दोस्तों, आपको पूरी सिचुएशन समझ में आ चुकी है कि जम्मू कश्मीर एक आदमी कार लेके घूमने गया, उसको फ्रंट में जो भी जिला मिला उसमें वो घुस गया, घुसने के बाद उसके ठंड के कारण हाथ की जो है वो भुर्जी बन गई। तो आप इस तरीके से आसानी से उसको याद रख सकते हैं, इमेजिनेशन कर लीजिए, दिमाग में स्टोरी बना लीजिए, तो आप कभी नहीं भूलेंगे उसको। तो दोस्तों आप ऐसे याद रखिएगा इसको।
जम्मू कश्मीर से हमारा जम्मू कश्मीर के दर्रे के बारे में बताएगा, कार से हमारा बना कारकोरम दर्रा, जोजिला से हमारा बना जोजिला दर्रा, पंजा से हमारा बना पीर पंजाल दर्रा, बुर्जी से हमारा बना बुर्जिल दर्रा और बन गई से हमारा बना बनीहाल दर्रा। ठीक है, तो इस तरीके से हम पांचों दर्रा जो है जम्मू कश्मीर की आसानी से याद रख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, एक लास्ट इंपॉर्टेंट बात तो बता देता हूँ दोस्तों आपको मैं, जोजिला जो दर्रा है इसका निर्माण जो हुआ है वो सिंधु नदी से इसका निर्माण हुआ है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, जोजिला दर्रा जो है उसका निर्माण कैसे हुआ है, सिंधु नदी से हुआ है। फ्रेंड्स अब मैं आपको जितने भी मैंने ट्रिक्स बताई है उसके अकॉर्डिंग मैं आपको अब क्वेश्चन सॉल्व करवाता हूं और हम कैसे Trick के माध्यम से क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, चलिए हम समझते हैं। फ्रेंड्स हमारा पहला जो क्वेश्चन है वो है हिमाचल Pradesh में स्थित दर्रा कौन सी है। तो चलिए हम ऑप्शन को देखते हैं। पहला ऑप्शन है दोस्तों हमारा जोजिला दर्रा। तो जोजिला तो जैसे हमने अभी पढ़ा था कि जम्मू कश्मीर गया था वो, तो वहां पे उसने कार से जा रहा था तो जो जिला मिल गया उसमें घुस गया, तो, तो जम्मू कश्मीर में हो ही नहीं सकता। नाथुला, तो नाथुला दोस्तों आपको जैसे याद होगा कि नाथू का सिक्का जल गया था, तो नाथू का सिक्का सिक्किम, तो सिक्किम वाली है ये तो, तो ये भी नहीं हो सकता। जेलेपला तो जल गया था, तो ये भी नहीं हो सकता। शिव किला, बिल्कुल हिमाचल Pradesh की Trick क्या थी दोस्तों हमारी, रोहित के बड़े किले पर हिम गिरा, तो बड़े किला, तो किला हमको मिल गया शिव किला। तो दोस्तों आंसर होगा हमारा डी, आसानी से आप लगा सकते हैं। अगला देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन, जोजिला दर्रा जोड़ता है। जैसे कि अभी हमें पता है कि कश्मीर गया था तो जो जिला मिला उसमें घुस गया था कार लेके, तो श्रीनगर और लेह को बिल्कुल यही आंसर होगा जम्मू कश्मीर। बाकी तो चंपा, स्पीति, Arunachal Pradesh और लहसा को बिल्कुल भी ये तो हो ही नहीं सकता, तो आंसर ए हमारा सही होगा। चलिए और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है। तो फ्रेंड्स ऑप्शन है हमारा नथुला Arunachal Pradesh, रोहतांग हिमाचल Pradesh, लिपुलेख उत्तराखंड और पालघाट केरल। तो लिपुलेख को देखते हैं जैसे कि हम, तो उत्तराखंड, उत्तराखंड हमारे उतरने की बात हुई थी, तो हेमा मालिनी उतरी थी दर्रे में, तो मालिनी, तो उत्तरा माली ली ली मिल रहा है तो मतलब लिपुलेख ये तो है, ये बिल्कुल सही है। हिमाचल Pradesh तो हिम, अभी मैंने बताया था कि रोहित के बड़े किले पर हिम गिरा, तो रोहित के बड़े किले पर रोहित रोहतांग बिल्कुल मिल रहा है, तो, तो ये भी सही है। नथुला को देखते हैं हम, तो दोस्तों हमने क्या बोला था कि नाथू का सिक्का जल गया, तो वो तो सिक्किम की बात थी, ये Arunachal Pradesh बता रहा है, तो ये गलत है, मतलब कौन सा सही नहीं है, ए वाला ऑप्शन बिल्कुल सही नहीं है, तो आंसर ए लगेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरीके से हमने कंसेप्ट को यूज करके, हमारी Trick को यूज करके हमने आसानी से क्वेश्चन को क्लिक कर लिया। फ्रेंड्स आराम से आप इसकी एक बार प्रैक्टिस कर लीजिए अच्छे से, आपको ये याद हो जाएगा बिल्कुल, और आने वाले टाइम में अगर दर्रा से क्वेश्चन आता है तो आप आसानी से उसको बना सकते हो। फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए इस चैनल को, और इस वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए। थैंक यू दोस्तों।